हाय गाइस, मैं हूं Parmeshwari Paikra. Welcome to my YouTube channel Paikra L L B में आपका स्वागत है। प्लीज़ मेरे वीडियो को देखने के साथ साथ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि मैं आप लोगों के लिए नया नया वीडियोस लाते रहूँगी। चलिए हम चर्चा करते हैं cheque bounce क्या होता है और cheque bounce होने पर आपको क्या करना चाहिए जिससे आपके पैसे मारे ना जा सके। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट ये है कि जब चेक बाउंस होता है, जब आप किसी के नाम से बंद चेक जारी करते हो और वो उस चेक को बैंक में लगा देता है, तो अगर आपके अकाउंट में बैलेंस नहीं है तो बैंक उस चेक को डिसऑनर कर देता है। इसी को कहा जाता है चेक बाउंस होना। लेकिन अगर आपके अकाउंट में बैलेंस है लेकिन उतना बैलेंस नहीं है जितना उस चेक में डाला गया है, तब भी बैंक उस चेक को डिसऑनर कर देता है। इसी तरीका से अगर आपने कोई चेक जारी किया है लेकिन उस चेक में सिग्नेचर आपने सही तरीका से नहीं किया है, तब भी बैंक उस चेक को क्या कर देता है, डिसऑनर कर देता है और इसको चेक बाउंस माना जाता है। तो अगर आप कोई चेक जारी करते हैं और किसी भी वजह से वो चेक को बैंक की तरफ से डिसऑनर कर दिया जाता है तो उसको कहा जाता है चेक बाउंस होना। चलिए हम बात करते हैं, मान लिया जाए अगर आपको कोई चेक मिला है और आपने उस चेक को बैंक में लगा दिया है और वो चेक बाउंस हो गया, तो आपको क्या करना चाहिए जिससे आपके पैसे मारे ना जा सके। आपने बैंक में जो चेक लगाया है, जैसे ही वो बाउंस होता है तो उसके साथ आपको एक स्लिप भी मिलती है जिस पर लिखा हुआ होता है कि चेक बाउंस हुआ है। तो चेक बाउंस होने पर आपको एक महीने के अंदर चेक जारी करने वाले को एक लीगल नोटिस भेजना होगा। चेक चाहे किसी पर्सन ने, किसी कंपनी ने या किसी सोसाइटी ने जारी किया हो, आप उसको क्या कर सकते हैं, लीगल नोटिस भेज सकते हैं। लीगल नोटिस भेजने के लिए आप लोकल एडवोकेट की हेल्प ले सकते हैं। आमतौर पर एडवोकेट एक लीगल नोटिस के लिए तीन सौ से पाँच सौ रुपये चार्ज कर सकते हैं। लीगल नोटिस में लिखा हुआ होता है कि आपको जो चेक मिला है वो चेक बाउंस हो गया है और रीज़न ये है कि इसलिए अब आप चेक मिलने के पंद्रह दिन के अंदर अंदर पूरा पेमेंट कर दीजिए। लीगल नोटिस भेजने के बाद आपको पंद्रह दिनों तक वेट करना होता है। अगर पंद्रह दिनों के अंदर अंदर भी आपको चेक जारी करने वालों के तरफ से पूरा पेमेंट नहीं किया जाता है, तब आपके पास ऑप्शन होता है केस फाइल करने का। तब आप इंस्ट्रूमेंट एक्ट अठारह सौ इक्यासी सेक्शन एक सौ अड़तीस के तहत आप सिविल कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं। कोर्ट में केस फाइल हो जाने के बाद लीगल प्रोसीडिंग शुरू हो जाती है। तब आप एक एप्लीकेशन मूव कर सकते हैं कि आपको जो चेक का अमाउंट है उसका कुछ परसेंटेज केस के शुरू में ही दिलाया जाए। तब कोर्ट डिसाइड करता है कि आपको कितना अमाउंट चेक के केस के शुरू में ही दिया जाना चाहिए। आमतौर पर कोर्ट पच्चीस परसेंट से तीस परसेंट of the cheque amount आपको केस के शुरू में ही दिला देती है चेक जारी करने वालों से। इसमें क्या होता है कि अगर आप केस जीत जाएंगे तो केस जीतने के बाद चेक का जो भी अमाउंट है वो चेक जारी करने वालों से आपको दिलाया जाएगा और जो पच्चीस परसेंट से तीस परसेंट अमाउंट आपको केस के शुरू में ही दिलाया जाता है वो भी आपका रहेगा। लेकिन अगर आप केस हार जाते हैं तो आपको शुरू में पच्चीस से तीस परसेंट जो अमाउंट केस के शुरू में दिए थे उसे आपको क्या करना पड़ेगा, वापस करना पड़ेगा और जितने दिन तक केस चला है उसका इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा। लेकिन चेक बाउंस के ज़्यादातर मामलों में चेक जारी करने वाले अक्सर केस हार जाते हैं। इस प्रकार चेक बाउंस होता है तो क्या करना पड़ता है इसके बारे में मैं आप लोगों को बता दी हूँ। प्लीज़ मेरे वीडियो पसंद आए तो एक लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thanks for watching this video. नमस्कार।